नमस्कार साथियों, एक बार पुनः आप सभी का दर्पण सिविल सर्विसेज के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि पहले अभी जो चल रही है हमारी इकोनॉमिक क्लास, उसमें हम अभी तक जो पोर्शन कवर कर चुके हैं उसमें बेरोजगारी का जो पोर्शन है उसको हम देख रहे थे। बेरोजगारी के क्या प्रकार होते हैं, यहाँ तक की चीज़ें हमने देख ली थी। बेरोजगारी का जो बचा हुआ टॉपिक उसको आज यहाँ से चालू कर रहे हैं, वापस से आगे बढ़ाएंगे उसको, है ना। इसके पहले जो भी है आपका यूनिट वन इंडियन इकोनॉमी संबंधित, उसमें आपका पहला टॉपिक जो कृषि उद्योग सेवा क्षेत्र है, दूसरा टॉपिक राष्ट्रीय आय है, तीसरा टॉपिक बैंकिंग सेक्टर है, चौथा टॉपिक आपका कर व्यवस्था से संबंधित है, ठीक है। ये सभी चीज़ें क्या हो चुकी हैं, कवर की जा चुकी हैं। ये जो बेरोजगारी वगैरह वाला पोर्शन है, पांचवा टॉपिक है, तो इसमें जो गरीबी है उसको कवर किया जा चुका है, क्षेत्रीय संतुलन है उसको कवर किया जा चुका है, बेरोजगारी अभी चल रहा है। इसके बाद जो एक और टॉपिक है वो है प्रवृत्तियाँ, उसको देखेंगे, ठीक है। तो अभी आज का लेक्चर चालू करते हैं, आज के लेक्चर में जो चीज़ें हैं उसको देखते हैं। तो सबसे अभी इस, इसके पहले हमने बेरोज बेरोजगारी के टाइप क्या है, प्रकार क्या है, उस चीज़ को हमने कवर कर लिया था। अगला जो टॉपिक आता है वो है बेरोजगारी का मापन, ठीक है। तो बेरोजगारी के मापन की देखो, सबसे पहले इस चीज़ को समझ लो कि बेरोजगारी का मापन करता कौन है हमारे देश में। तो हमारे देश में बेरोजगारी का मापन, ये बेरोजगारी के मापन संबंधी जो दायित्व है वो किसको दिया गया है, एनएसएस को दिया गया है, नेशनल सैंपल सर्वे को, ठीक है। राष्ट्रीय सैंपल सर्वेक्षण को उसका क्या दिया गया है, दायित्व दिया गया है, वो उसका मापन करता है। और इसमें क्या किया जाता है, मापन कैसे किया जाता है, तो मानव वर्ष में एक, एक कोई भी व्यक्ति, कोई भी मानव एक वर्ष में, कोई व्यक्ति कोई मानव क्या है, एक वर्ष में प्रति घंटे आठ दिन के हिसाब से दो सौ तिहत्तर दिन अगर काम करता है तो वो बेरोजगार नहीं कहलाता है, ठीक, सिंपल सा, ठीक है। कि अगर आप प्रतिदिन आठ घंटे काम कर रहे हैं और ये काम आपको साल भर में दो सौ तिहत्तर दिन तक मिलता है तो आप क्या हैं, बेरोजगार नहीं कहलाएंगे, ठीक है। और अगर ये स्थिति नहीं है तो आप बेरोजगार कहलाएंगे। अब ये जो मापन है चार अवधारणाओं के आधार पर किया जाता है। ये सब अवधारणाएं हम क्या क्या हैं उसको देख लेते हैं। सबसे पहली सामान्य स्थिति बेरोजगारी आती है। सामान्य स्थिति बेरोजगारी का सिंपल सा मतलब ये होता है कि आप पिछले तीन सौ पैंसठ दिन से बिना किसी रोजगार के अपने घर में बैठे हुए हैं। ये सामान्य स्थिति बेरोजगारी है कि पिछले तीन एक सौ एक वर्ष में आपको तीन सौ पैंसठ दिनों में कोई रोजगार प्राप्त नहीं हुआ। फिर आता है साप्ताहिक स्थिति बेरोजगारी। इसमें क्या है कि पिछले साप्ताहिक मतलब वही अगेन सात दिन है ना, तो पिछले सात दिनों में से किसी भी दिन एक घंटे भी आपको रोजगार प्राप्त ना हो। तो जिस दिन सर्वेक्षण हो रहा है उस दिन अगर आपसे आके पूछते हैं सर्वेक्षण वाले कि पिछले सात दिन में आपकी रोजगार की स्थिति क्या रही, अगर आप बताते हैं कि पिछले सात दिन में मुझे एक भी दिन काम नहीं मिला, एक घंटे का भी काम नहीं मिला, तो आप क्या हैं, बेरोजगार हैं।
इसके बाद आती है आपकी दैनिक स्थिति बेरोजगारी। इसमें क्या होता है कि दिन में चार घंटे का भी रोजगार प्राप्त नहीं होना, दिन में चार घंटे भी रोजगार प्राप्त ना हो तो उसको बोलते हैं दैनिक स्थिति बेरोजगारी, ठीक है। और इसके बाद आता है आपका सहायक स्थिति बेरोजगारी, जिसमें क्या होता है पिछले बारह महीनों में, मतलब कि तीन सौ पैंसठ दिनों में तीस दिन का भी रोजगार न मिले तो क्या कहलाएगा, सहायक स्थिति। तो पिछले बारह महीनों में तीस दिन का भी रोजगार न मिले तो सहायक स्थिति बेरोजगारी है। पिछले बारह महीनों में एक भी दिन का रोजगार न मिले तो सामान्य स्थिति बेरोजगारी है, ठीक है। सात, सात, सात दिन में आपको रोजगार, पिछले सात दिनों में एक घंटे का भी रोजगार न मिले तो साप्ताहिक स्थिति बेरोजगारी है। और चार पिछले इस दिन में, आज की तारीख में अगर बात करें चार घंटे का भी काम न मिले तो क्या है, ये दैनिक स्थिति बेरोजगारी है, ठीक है। अब आता है भारत में बेरोजगारी की स्थिति क्या है। तो देखो भारत में बेरोजगारी की जो संबंधित जो आंकड़े हैं, जिसको हमने डिस्कस किया ऊपर, कि वो पूरे आंकड़े कौन जारी करता है, आपका जो एनएसएस है वो जारी करता है, ठीक है। पर एनएसएस के आंकड़े निरंतर जारी नहीं होते हैं, क्योंकि सीधी सी बात है सरकार बेरोजगारी के आंकड़े निरंतर जारी करने लग जाएगी तो सरकार की किरकिरी हो जाएगी, क्योंकि बेरोजगारी का स्तर तो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो हमको यहाँ पे फिर क्या करना पड़ता है, जो दूसरे प्राइवेट संस्थान हैं, एनजीओ वगैरह जो इस चीज़ की का, इस चीज़ क्षेत्र में काम करते हैं, इस बेरोजगारी गणना को लेकर के, उनका डेटा यहाँ पे प्रयोग करना पड़ता है। तो सबसे पहले समझते हैं कार्यशील जनसंख्या, क्योंकि बेरोजगारों की संख्या तो कहाँ से पता चलेगी, टोटल कार्यशील जनसंख्या में से कितने लोगों के पास रोजगार है, कितने लोगों के पास रोजगार नहीं है। जिनके पास रोजगार नहीं वो बेरोजगार कैटेगरी में आ गए, ठीक है, सिंपल सा। अब आते हैं बेरोजगारी क्या हो के डेटा में। तो C M I centre centre for monitoring of unemployment जो इंडिया में हो रहा है, ठीक है, उसके लिए ये एक प्राइवेट संस्था जो मापन करती है। तो रिपोर्ट के अनुसार सितंबर से दिसंबर 2019 के बीच में बेरोजगारी की दर कितनी थी, नौ दशमलव तीन आठ प्रतिशत, ठीक है, नौ दशमलव तीन आठ प्रतिशत क्या थी बेरोजगारी की दर थी, 2019 की बात कर रहे हैं। फरवरी 2021 में कितनी थी, 6.90%। अब वर्तमान में लगभग कितनी चल रही, सात परसेंट के आसपास बेरोजगारी दर चल रही है। सी एम आई ई के वेबसाइट में अगर आप जाएंगे, खुद भी जा सकते हैं, वहाँ पे देख सकते हैं, डेली के हिसाब से वहाँ पे डेटा दिया जाता है कि बेरोजगारी की दर कहाँ कितनी है, स्टेट वाइज भी दिया जाता है और नेशनल लेवल पे भी बताया जाता है, ठीक है। इसके अलावा 45 करोड़ रो-, रोजगार चाहते हैं, परंतु मिल कितनों को रहा है, मात्र पाँच साढ़े चार करोड़ लोगों को ही रोजगार प्राप्त हो रहा है। मतलब इतने लोग इच्छुक हैं पर मिल नहीं रहा सभी को, ठीक है। तो ये क्या था आपका बेरोजगारी संबंधित। अब आते हैं कि उच्च बेरोजगारी दर वाले क्षेत्र कौन कौन से हैं, ठीक है। बेरोजगारी के डेटा में ही अगला आता है और डिवीजन, तो उच्च जैसे उच्च बेरोजगारी दर वाले में जैसे शहरी क्षेत्र है, शहरी क्षेत्र में जो बेरोजगारी दर है वो इलेवन प्रतिशत की बनी हुई है। जो शिक्षित बेरोजगारी वो सोलह प्रतिशत की बनी हुई है। शिक्षित बेरोजगारी क्या होती है हमने देखा हुआ था, ठीक है, उसमें प्रकारों में आप जाकर के वीडियो देख सकते हैं। तो शिक्षित बेरोजगारी क्या है वो सोलह प्रतिशत के आसपास बनी हुई है। बीस से चौबीस वर्ष की आयु के मध्य जो शिक्षित बेरोजगारी है वो बहुत ज़्यादा उच्च बनी हुई है। बीस से चौबीस वर्ष की सब सिर्फ बात कर लें अगर हम, तो इकतालीस प्रतिशत की बेरोजगारी दर बनी हुई है। मतलब ये वही एज होती है जहाँ बच्चे क्या होते हैं, ग्रेजुएट होकर बाहर निकलते हैं कॉलेजों से।
और महिला बेरोजगारी दर भी 26 प्रतिशत की दर से वृद्धि कर रही है। ठीक है, तो ये क्या था आपका पूरा बेरोजगारी का दर था। अब आते हैं रोजगार के क्षेत्र क्या क्या होते हैं। ठीक है, लोगों को बेरोजगारी से बचाने के लिए रोजगार देना पड़ेगा, तो रोजगार के क्षेत्र को देख देख लेते हैं। तो रोजगार के क्षेत्र सामान्य परिस्थितियों में संगठनात्मक और असंगठनात्मक भी माने जाते हैं। ठीक है, सामान्य परिस्थितियों की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखते हैं संगठन संगठनात्मक क्षेत्र क्या होता है, या संगठित क्षेत्र क्या होता है। तो यह वे उद्यम अथवा कार्य के स्थान, यहाँ उद्यम नहीं उद्यम आएगा, ठीक है, ये उद्यम अथवा कार्य के स्थान जहाँ रोजगार की अवधि क्या होती है, निश्चित होती है, लोगों के पास सुनिश्चित काम होता है, सरकार द्वारा पंजीकृत होते हैं और सरकार के नियमों और विनियमों के तहत क्या करते हैं, संचालित होते हैं। सिंपल सा मतलब है कि काम के दिन निश्चित हैं। जैसे उदाहरण के लिए बात कर लें कि आप एक सरकारी नौकरी में हैं, रेलवे की नौकरी में हैं आप, ठीक है, वो एक संगठित क्षेत्र का हिस्सा है, तो वहाँ फिक्स है कि आपको कितने दिन काम करना है, साल भर में आपको इतनी छुट्टी मिलेंगी, पंद्रह छुट्टी मिलेंगी, चौबीस छुट्टी मिलेंगी। उसके अलावा आपको क्या करना है, काम करना है, काम के दिन क्या हो गए, फिक्स हो गए, करना ही करना है, ठीक है। लोगों के पास सुनिश्चित काम हो गया, सरकार द्वारा पंजीकृत होते हैं, सरकार के पास उनका पंजीकरण है, सरकार ने जो नियम बनाए हुए हैं उसके तहत वो क्या होता है, काम होता है, उसके तहत उनको पेंशन मिलती है, उसके तहत उनको सामाजिक सुरक्षा मिलती है, ठीक है। ये सभी क्या है, जैसे कारखाना अधिनियम हो गया, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम हो गया, इन सभी चीज़ों के तहत क्या होते हैं, वो संचालित होते हैं। इन सभी नियम कानून के तहत क्या होते हैं, वो विनियमित किए जाते हैं। तो ये तो कहा गया संगठित क्षेत्र। अब आता है कि इसके लाभ क्या हैं, तो रोजगार की सुरक्षा है। जैसे हमने ऊपर पॉइंट डिस्कस किया कि काम की सुनिश्चितता सुनिश्चितता होती है, मतलब फिक्स है कि इतने दिन तो काम मिलेगा ही आपको, तो इसका मतलब क्या होगा कि रोजगार की सुरक्षा है, ठीक है। रोजगार की सुरक्षा मतलब आपको बीच में फायर नहीं किया जा सकता है। इसके अलावा निश्चित समय तक काम है, अगेन वही पॉइंट है ना कि फिक्स्ड है कि इतने समय तक काम मिलेगा ही आपको। इसके अलावा अधिक कार्य का अधिक वेतन मिलता है, अगर आपसे अधिक कार्य करवाया जाता है तो उसको आपको क्या दिया जाता है, एक्स्ट्रा पैसे दिए जाते हैं। इसके अलावा आपको टी ए डी ए भी दिया जाता है यहाँ पर, ठीक है। तो ये सब चीज़ें मिलती हैं। इसके अलावा क्या है, वैतनिक अवकाश मिलता है। आप जो यहाँ पे लीव लेते हैं, छुट्टियाँ लेते हैं, तो पेड लीव होती हैं वो वो सभी क्या होती हैं, पेड लीव होती हैं। जो आपको चौबीस पच्चीस तीस छुट्टियाँ जितनी भी मिलती हैं वो सभी क्या होती हैं, पेड लीव होती हैं। तो वैतनिक अवकाश हो गया। इसके अलावा भविष्य निधि, सेवा अनुदान, इन सब का भी आपको लाभ मिलता है। जो पेंशन वगैरह आप आदि बात करते हैं, उन सभी चीज़ों का भी यहाँ पे लाभ मिलता है। ये तो क्या हो गया, संगठित क्षेत्र हो गया। संगठित क्षेत्र में काम करने वाले लोगों की संख्या लगभग कितनी है, ढाई करोड़, जिनमें से 1.2 करोड़ सरकारी संगठित क्षेत्र में है और बाकी निजी संगठित क्षेत्र में क्या है, कार्यरत हैं, ठीक है। अब आता है असंगठित क्षेत्र। असंगठित क्षेत्र क्या है, सरकार द्वारा पंजीकृत नहीं होते हैं, सरकार द्वारा पंजीकृत नहीं होते हैं। अब इसका आप उदाहरण समझिए तो उससे समझ में आएगा संगठित क्षेत्र क्या है। जैसे क्या हुआ, दैनिक वेतन भोगी कर्मचारी हो गए, दैनिक वेतनभोगी कर्मचारी कौन है कि सुबह कमाए, दिन भर कमाए, रात में क्या खा लिए, दैनिक वेतन वाले काम कर रहे हैं वो, उनका सरकार से कोई संबंध नहीं है। ये आपको किसी चौराहे में खड़े मिल जाएंगे, किसी जो मजदूर क्लब होते हैं वहाँ पे मिल जाएंगे, वहाँ जाइए आप, उनको लीजिए, अपना काम कराइए, उनको शाम को मजदूरी दे दीजिए और कहानी ख़त्म। सरकार से उनका कोई संबंध ही नहीं है, सरकार के नियमों से उनको को नियमों से उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, तो प्रतिदिन के आधार पे क्या करते हैं, वो नई जगह पर काम करते हैं, उनका कोई काम फिक्स नहीं है। जैसे वहाँ पे क्या था, संगठित वाले संगठित वाले में काम के दिन सुनिश्चित थे, यहाँ कोई काम का दिन सुनिश्चित नहीं है। आज काम है, कल काम नहीं मिलेगा। आज आठ घंटे का काम है, कल दस घंटे का, परसों है ही नहीं। ठीक है, तो ऐसे लोगों की संख्या कितनी है, ग्यारह करोड़ के आसपास है। और इसी प्रकार की एक अलग कैटेगरी है कृषि मजदूरों की, उनकी संख्या लगभग अठारह करोड़ के आसपास है। कृषक मजदूर जो खेतों में काम कर रहे हैं, इनका लक्षण क्या है, इनकी विशेषताएं क्या है, तो कम वेतन मिलता है, सीधी सी बात है। सवैतनिक अवकाश नहीं मिलता, जैसे वहां पे क्या था, वैतनिक अवकाश था, यहाँ पे वैतनिक अवकाश नहीं मिलता, छुट्टी लेंगे तो आपके पैसे कटेंगे। इसके अलावा काम का समय भी निर्धारित नहीं है कि सुबह आठ बजे से रात में आठ बजे तक करना है, सुबह आठ बजे से शाम को छः बजे तक करना है, ऐसा कोई फिक्स नहीं है, जब तक काम खत्म नहीं होता लगे रहना है, है ना। इसके अलावा इन स्व आपका जो संगठित और असंगठित, इसके अलावा इनकी एक, एक और कैटेगरी उभर करके आती है, वो है स्वरोजगारियों की, कि कोई अपनी क्या है ठेला चला रहा है, कोई अपना किराने की दुकान चला रहा है, कोई और छोटे छोटे व्यवसाय कर रहे हैं, सब स्वरोजगार लोग में समाहित हैं। ऐसे लोगों की संख्या लगभग छः करोड़ के आसपास है। तो ये पूरा क्या था आपका मध्य प्रदेश में, सॉरी भारत में रोजगार के क्षेत्र थे। ठीक है, अब आता है कि बेरोजगारी के कारण क्या होते हैं। तो बेरोजगारी के कारणों में सबसे पहला कारण आता है रोजगार विहीन समृद्धि दर। रोजगार विहीन क्या है, समृद्धि दर है। अब हमारे यहाँ तो कहने को क्या हो रहा है, जो जीडीपी वृद्धि दर, जिसको समृद्धि दर भी बोलते हैं आप, वो सात परसेंट के ऊपर चल रही है। कोरोना काल की परिस्थितियों को थोड़ा सा साइड में कर दीजिए, क्योंकि ये विषम परिस्थिति थी, इससे पूरी विश्व वैश्विक अर्थव्यवस्था प्रभावित हुई थी। तो आप आपकी अर्थव्यवस्था कोई तोप नहीं है जो सात परसेंट के ऊपर ग्रोथ कर लेगी। सामान्य परिस्थितियों की बात करें कोरोना के अलावा तो सात परसेंट के ऊपर ग्रोथ कर रही होती है हमारी इकॉनमी। पर क्या उसी रेट से, जिस रेट से हमारी इकॉनमी ग्रो कर रही है, उसी रेट से बेरोजगार रोजगार के दर में वृद्धि होती है? क्या उसी रेट से रोजगार का जनरेशन होता है? ठीक है, तो ये पॉइंट फिर क्या हो जाता है, उस अनुपात में देखने को नहीं मिलता है। मतलब जिस रेट से, जिस दर से जीडीपी वृद्धि हो रही है, उसी दर से रोजगार में वृद्धि नहीं देखने को मिलती है। ठीक है, इसके अलावा क्या है बेरोजगारी का कारण दूसरा, वो है मशीनीकरण। आज की तारीख में देखो कंपनियां चाहती क्या हैं, दो चीजें एक साफ साफ सिंपल से एक कॉन्सेप्ट समझ लो कि जो पूंजीपति है, पूंजीपति मार्केट में लाभ कमाने के लिए है, पूंजीपति मार्केट में लाभ कमाने के लिए है।
जो सरकारी उद्योग धंधे हैं वो मार्केट में किसके लिए हैं? समाजीकरण के लिए हैं। वो मार्केट में क्या हैं? लोक कल्याण के लिए हैं। जबकि निजी उद्योग धंधे क्या हैं? लाभ कमाने के लिए। तो अब होता क्या है, उनका लाभ कैसे ज़्यादा से ज़्यादा वो हो जाएगा? जब वो अपनी उत्पादकता बढ़ा दें, जब वो अपने खर्चे कम कर दें। तो अगर मशीनों की वजह से उत्पादकता और गुणवत्ता में दोनों में वृद्धि होती है और उनके खर्चे में कमी आती है, जो लेबर को मजदूरी पे कर रहे थे, लेबर को सामाजिक सुरक्षा राशि प्रदान करना पड़ रहा था उनको, उस उसमें कमी आती है, तो सीधी सी बात है उनके लाभ में वृद्धि होगी, है ना। सिंपल सा पॉइंट है कि अगर वो क्या कर दें, मशीनीकरण कर लें, मशीनीकरण से उत्पादकता और गुणवत्ता दोनों में वृद्धि होती है, बात एकदम फिक्स है, और साथ ही साथ मजदूरों को कम कर देंगे, तो इससे क्या होगा, उनके वेतन में खर्चे कम हो जाएंगे, उनके जो सामाजिक सुरक्षा प्रदान करनी पड़ रही थी मजदूरों को उसमें खर्चे कम हो जाएंगे, तो उनको लाभ हो जाएगा। तो ये होता है एक बेरोजगारी में वृद्धि का कारण। इसके अलावा अनुपयुक्त शिक्षा प्रणाली है, जिसमें रोजगार, मार्गदर्शन, कौशल विकास, इन सब चीज़ों पर ध्यान नहीं दिया जाता है। हमारी शिक्षा व्यवस्था में हालात ये हैं कि शिक्षा में कौशल विकास, शिक्षा में व्यवसायीकरण, व्यवसायीकरण मतलब कि व्यावसायिक कौशल का विकास, शिक्षा में रोजगार उन्मुखता, ऐसी चीज़ों का कभी ध्यान नहीं दिया जाता है। किसी प्रकार के स्किल डेवलपमेंट, ट्रेनिंग आदि की बात नहीं की जाती है। तो जब शिक्षा व्यवस्था को आप रोजगारोन्मुख नहीं बनाएंगे तो कहीं ना कहीं ये क्या है, समस्याएं उत्पन्न होती रहेंगी बेरोजगारी की। इसके अलावा जनसंख्या वृद्धि दर है। अब आप कितने भी नए संसाधन बना लीजिए, आप कितनी भी नई सड़कें बना लीजिए, आप कितने भी रोजगार के अवसर उत्पन्न कर लीजिए, पर अगर आपकी जनसंख्या वृद्धि दर 20% के रेट से ग्रो करेगी, 17% के रेट से ग्रो करेगी 10 की स्तर पर, तो फिर आपके ये सभी संसाधन क्या हो जाएंगे, कम पड़ जाएंगे, निरंतर कम पड़ते रहेंगे। यूएन के प्रोडिक्शन के अनुसार हम आने वाले लगभग 15-20 सालों में, 30 सालों में वर्ल्ड की टॉप मोस्ट पॉपुलर कंट्री होने वाले हैं। 2.3 का फर्टिलिटी रेट है हमारे यहाँ पर, 2.3 बच्चे पर महिला पैदा कर रही हैं, 17% की दर से हम 10 की वृद्धि कर रहे हैं। ठीक है, तो इतनी जो वो हो रहा है रेट, रेट से बढ़ रही जनसंख्या, वो कहीं ना कहीं क्या कर दी है, संसाधनों को दबाती है, संसाधनों पर बहुत ज़्यादा दबाव पड़ता है और वो कम पड़ते रहते हैं सदैव, है ना। इसके अलावा औद्योगिकरण की धीमी गति है। हमारे यहाँ पर सामान्य परिस्थितियों में होता क्या है, सामान्य परिस्थितियों में वैश्विक स्तर पर देखा गया है कि प्राथमिक, जब प्राथमिक क्षेत्र को ग्रो किया जाता है पहले, है ना, आपका जो कृषि और प्राकृतिक चीज़ों से संबंधित क्षेत्र है उसको प्राथमिक क्षेत्र का काम जो था उसको पहले ग्रो किया जाता है। जब आप उसमें क्या पहुंच जाते हैं, अल्टीमेट स्तर पे पहुंच जाते हैं, तो उसके बाद आप द्वितीय क्षेत्र का विकास करते हैं, उद्योग क्षेत्र का विकास करते हैं, और जब उसमें भी आप अल्टीमेट स्तर पर पहुंच जाएंगे तो तृतीय क्षेत्र का विकास करेंगे। ये सामान्य प्रक्रिया होती है। हमारा देश क्या है, कुछ ज़्यादा ही एक्सपर्ट है। हमने क्या किया, प्राथमिक क्षेत्र का विकास किया, मतलब कृषि आदि का विकास किया हमने।
फिर हमको कहाँ आना था, द्वितीय क्षेत्र में आना था, पर हम द्वितीय क्षेत्र में नहीं आए। प्राथमिक क्षेत्र का हम विकास करते रह गए सत्तर के दशक तक, और अस्सी के दशक से हम सेवा क्षेत्र में कूद गए। हमने उद्योगों का प्रॉपर कहीं विकास किया ही नहीं। तो आज की तारीख में जब आप बात करते हैं कि सेवा क्षेत्र आपका नौ परसेंट, दस परसेंट, ग्यारह परसेंट की वृद्धि कर रहा है, जबकि उद्योग क्षेत्र चार परसेंट की वृद्धि कर रहा है, साढ़े चार, पाँच, ये समस्या उभर करके आती है। हमने औद्योगिकरण की गति क्या रखा, सदैव धीरे रखा। इसके अलावा एमएसएमई की प्राथमिकता नहीं है। देखो हमारे यहाँ पे जो उद्योग लगाए भी गए हैं वो सभी उद्योग कौन से लगाए गए हैं, कैपिटल इंटेंसिव। जबकि उद्योग किस प्रकार के लगाए जाने चाहिए, अगर आपकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है तो वहाँ पर उद्योग किस प्रकार के लगाए जाने चाहिए, लेबर इंटेंसिव। कैपिटल इंटेंसिव उद्योग वे उद्योग होते हैं जहाँ से राजस्व तो खूब सारा मिलेगा, लाभ तो खूब सारा मिलेगा, सरकार को पैसा तो खूब सारा आएगा, पर वहाँ से रोजगार जनरेशन बहुत ज़्यादा नहीं होगा। जैसे सरकार की महारत्न कंपनियाँ हैं, सरकार की महारत्न कंपनियाँ जो दस ग्यारह कंपनियाँ हैं वो सरकार को पैसा बहुत ज़्यादा दे रही हैं, सरकार को वो राजस्व कमा करके बहुत ज़्यादा दे रही हैं, पर वहाँ पे काम करने वालों की संख्या बहुत ही कम है। एक महारत्न कंपनी में औसतन दो हज़ार से ज़्यादा लोग काम नहीं कर रहे होंगे, उससे भी कम ही होंगे। जबकि अगर आप वहीं से जितना पैसा वहाँ पे आप इन्वेस्ट किए थे उसी पैसे को आपने एमएसएमई सेक्टर में इन्वेस्ट किया होता तो आपको लाभ तो कम प्राप्त होता, पर बहुत ज़्यादा, बहुत सारे लोग वहाँ पे क्या हो जाते, इंगेज हो जाते, उनको उनको रोजगार प्राप्त हो जाता। तो हमारे यहाँ पे एमएसएमई सेक्टर की सदैव उपेक्षा की गई है, सरकारों द्वारा बस बात की जाती है। जैसे गरीबी हटाने का, गरीबी हटाने की बात की जा रही है पिछले पचास वर्षों से कि गरीबी हटाओ का नारा दिया गया इंदिरा जी के टाइम पे, पहले इंदिरा जी ने हटाया, फिर उनके बेटे ने हटाया, फिर बाद के आने वाले जितने प्रधानमंत्री थे, चाहे नरसिम्हा जी हों चाहे और जो जो भी हों, सबने हटाया, अभी भी हटा ही रहे हैं। वही चीज़ें होती हैं यहाँ पर, ठीक है। इसके अलावा क्या है, कृषि पर अत्यधिक आश्रितता एवं सहायक उद्योगों पर विस्तार नहीं किया गया। अब आपको पता है कि कृषि में हमारे देश की टोटल जो वर्किंग पॉपुलेशन है उसका लगभग लगभग सैंतालीस अड़तालीस प्रतिशत लोग क्या है, अपने जीवन यापन के लिए कृषि पर निर्भर हैं। बहुत ज़्यादा दबाव है कृषि पर, बहुत ज़्यादा दबाव है। तो आपको फिर यहाँ पे क्या करना चाहिए था, कुछ सहायक साधनों का विकास करना चाहिए था। कहाँ, ग्रामीण क्षेत्रों में, कि जो लोग कृषि के इतर भी अपना भविष्य देखते हैं, जीविकोपार्जन का माध्यम देखते हैं, तलाशते हैं, तो उनको वहाँ पे सुविधा मिल जाए। कि ग्रामीण क्षेत्र में कोई एमएसएमई स्थापित करना चाह रहा है, खाद्य प्रसंस्करण यूनिट स्थापित करना चाह रहा है, वनोत्पादन के संग्रहण संबंधित कुछ काम करना चाह रहा है, तो उसको उस प्रकार की वहाँ पे क्या करना था, अल्टरनेट का विकास करना था, कृषि सहायक उद्योग का विकास करना था, वन वन उद्योग का विकास करना था।
ठीक है, मत्स्य पालन, पशुपालन, इन चीज़ों को बढ़ावा देना था, पर आपने इस चीज़ पे ध्यान नहीं दिया। इस कारण क्या होता गया, बेरोजगारी बढ़ती गई, क्योंकि कृषि पे दबाव बढ़ता गया और कृषि पे दबाव जितना ज़्यादा बढ़ेगा उतना ज़्यादा बेरोजगारी बढ़ेगी, क्योंकि अगेन पॉइंट वही है कि संसाधन सीमित है। ठीक है, इसके अलावा बेरोजगारी निवारण कार्यक्रम की विफलता। अब जब से गरीबी निवारण के कार्यक्रम चालू हुए थे, गरीबी निवारण के कार्यक्रम कब चालू हुए, इंदिरा जी के टाइम से चालू हुए, वैसे चल तो जवाहर जी के टाइम से हैं, पर प्रॉपर जो नारा दे करके चलाए गए वो इंदिरा जी के टाइम से चलाए गए, कभी अच्छे तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं किए गए। गरीबी हटाने का जो रास्ता जाता है वो कहाँ से जाता है, बेरोजगारी हटाने से। अगर आपको क्या करना है, गरीबी खत्म करनी है, तो आप क्या कर दीजिए, बेरोजगारी खत्म कर दीजिए, सामने वाली गरीबी अपने आप खत्म हो जाएगी। तो इसके लिए जो कार्यक्रम चलाए गए उनको कभी अच्छे तरीके से लागू नहीं किया गया। इसके अलावा बचत और निवेश कम है। बचत और निवेश कम होने की वजह से क्या होता है, निवेश किसी भी सेक्टर में कम किया जा रहा है विकासात्मक कार्यों को लेकर के, और लोगों द्वारा बचत को इतना महत्व नहीं दिया जाता। इस कारण क्या होता है, ये सब समस्याएं उभर करके आती हैं जो अल्टीमेटली आपकी गरीबी में कन्वर्ट होती हैं। इसके अलावा अवसंरचनात्मक विकास पर उतना ज़्यादा जोर नहीं दिया गया, मतलब कि हमारे देश में परिसंपत्तियों के निर्माण को उतना ज़्यादा महत्व नहीं दिया गया, अवसंरचनाओं के निर्माण को उतना ज़्यादा महत्व नहीं दिया गया। इस कारण क्या होती है, ये सब समस्याएं उभर करके देखने को मिलती हैं। इसके अलावा बेरोजगारी बीमा नहीं किया गया है। अब जो लोग बेरोजगार रहते हैं, जैसे हमने बात किया था कि गरीबी वगैरह में एक प्रकार का बीमा दे दिया जाए उनको जब तक वो नहीं हो रहा, वैसे बेरोजगारी बीमा की बात होती है कि अगर आप सामने वाले व्यक्ति को एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर रोजगार नहीं प्रदान करवा पा रहे हैं तो उसको क्या है, बेरोजगारी बीमा दे दीजिए, बेरोजगारी भत्ता दे दीजिए, ताकि जब तक रोजगार नहीं मिलता तब तक वो क्या है, अपना काम चला सके, वो गरीबी के जाल में न फंसने पाए। ठीक है, तो ये क्या था आपका बेरोजगारी के कारण थे। अब आते हैं कि उसका प्रभाव क्या पड़ता है। प्रभाव में सबसे पहला प्रभाव आता है निम्न प्रति व्यक्ति आय बनी रहेगी। अगर लोगों के पास बेरोजगारी रोजगार नहीं है तो वो गरीब हो जाएंगे। गरीब हो जाएंगे तो मतलब सीधी सी बात है उनकी प्रति उनकी जो आय है वो कम हो जाएगी, और उनकी आय कम होने का प्रभाव दिखेगा देश की राष्ट्रीय आय में, और देश की राष्ट्रीय आय कम होने का प्रभाव दिखेगा देश की प्रति व्यक्ति आय में, क्योंकि राष्ट्र प्रति व्यक्ति आय इज इक्वल टू राष्ट्रीय आय डिवाइडेड बाय टोटल पॉपुलेशन। तो अगर राष्ट्रीय आय कम हो रही है तो प्रति व्यक्ति आय स्वतः कम हो जाएगी। इसके अलावा जनसंख्या भार में क्या होती है, वृद्धि होती है। अगर लोग बेरोजगार बैठे हुए हैं, ये क्या है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, सामाजिक कॉन्सेप्ट है, हो सकता है थोड़ा सा अजीब सा लगे, पर ये सच्चाई है कि अगर लोग बेरोजगार बैठे हुए हैं तो पॉपुलेशन में वृद्धि होती ही होती है, क्योंकि वो घर में बैठे हुए हैं।
ठीक है। इसके अलावा क्या है, कृषि पर अत्यधिक निर्भरता। अगेन वही पॉइंट कि जब क्या हो गया है, बेरोजगारी में वृद्धि होती है, जैसे क्या हुआ कोरोना काल में, कोरोना काल में प्रवासी मजदूरों का अपने घर में क्या हुआ, वापसी हुई प्रवासी श्रमिकों का, मतलब जहाँ पे वो पहले थे वहाँ पे वो रोजगार प्राप्त कर रहे थे, चाहे वो, चाहे वो महाराष्ट्र में थे, चाहे गुजरात में, चाहे आंध्रा में, कहाँ भी, जहीं भी थे, जहाँ भी थे, है ना, वहाँ पे वो रोजगार प्राप्त कर रहे थे। पर लॉकडाउन की वजह से वो सब क्या हुए, अपने घर क्षेत्र में क्या लौटे, वापस लौटे। और वहाँ क्या हुए, वो अपनी जो छोटी छोटी ज़मीनें थी जिसमें पहले से एक भाई का क्या कर रहा था, खेती कर रहा था, उस चीज़ में वो वो लोग भी आके क्या हो गए, इन्वॉल्व हो गए उस चीज़ में, वहाँ पे वो भी खेती करने लग गए। इससे क्या हुआ, कृषि पर अत्यधिक दबाव बढ़ गया, कृषि पर अत्यधिक निर्भरता बढ़ गई उनकी। इसके अलावा औद्योगिक पिछड़ापन, अगर आपके यहाँ बेरोजगारी है तो गरीबी आएगी। अगर आपके यहाँ सर्कल है ये पूरा, ठीक है, सर्कल है, समझो इसको कि अगर आपके यहाँ पे बेरोजगारी है तो गरीबी आएगी, गरीबी आ रही तो आप क्या नहीं करेंगे, बचत नहीं करेंगे, बचत नहीं करेंगे तो पूंजी निर्माण नहीं होगा, पूंजी निर्माण नहीं होगा तो निवेश नहीं होगा, और निवेश नहीं होगा तो औद्योगिक विकास नहीं होगा, मतलब औद्योगिक पिछड़ापन बना हुआ है, और औद्योगिक पिछड़ापन रहेगा तो लोगों को रोजगार नहीं मिलेगा, रोजगार नहीं मिलेगा तो फिर गरीबी आ गई, तो ये सर्कल ऐसे ही क्या चलता रहता है, सदैव चलता रहता है, ठीक है। इसके अलावा क्या है, उच्च बेरोजगारी दर बनी रहती है, सीधी सी प्रभाव है, वो तो सामान्य सा पॉइंट है। फिर क्या है, निम्न जीवन स्तर है। अगर बेरोजगारी है तो गरीबी आएगी, गरीबी आएगी तो आप अपने स्वास्थ्य का ख्याल नहीं रख पाएंगे, पारिवारिक स्वास्थ्य का ख्याल नहीं रख पाएंगे, उच्च मातृ मृत्यु दर देखने को मिलेगी, शिशु मृत्यु दर देखने को मिलेगी, जीवन प्रत्याशा कम होती चली जाएगी, शिक्षा में शिक्षा का स्तर कम होता चला जाएगा, ठीक है, लिटरेसी रेट में कमी आएगी। ये सभी चीज़ें क्या है आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगी। इसके अलावा आर्थिक असमानता में क्या होती है, वृद्धि होती है कि जैसे जैसे बेरोजगारी में वृद्धि होती है वैसे वैसे गरीबी में वृद्धि होती है। पर ये जो बेरोजगारी में वृद्धि हो रही है, गरीबी में वृद्धि हो रही है, ये यूनिवर्सल नहीं है, मतलब कुछ ही वर्गों तक सीमित रहती है। जो पहले से अमीर लोग हैं उनको इससे ज़्यादा खास प्रभाव नहीं पड़ता है। तो हुआ क्या यहाँ पे, जो अमीर था उसको खास प्रभाव पड़ा नहीं, जो गरीब था वो तो और गरीबी और बेरोजगारी वाला जो था वो और गरीब होता चला गया। इससे क्या हुआ, इनके बीच में आय का अंतर बढ़ता चला गया, आर्थिक असमानता बढ़ती चली जाएगी। इसके अलावा पूंजी का अभाव बना रहेगा, उस पॉइंट को हमने सर्कल वाले में डिस्कस किया। और निम्न श्रम उत्पादकता है, सीधी सी बात है, बेरोजगारी है तो गरीबी आती, गरीबी आती है तो आप कौशल विकास नहीं कर पाएंगे, शिक्षा नहीं दे पाएंगे, स्वास्थ्य नहीं दे पाएंगे, तो संपूर्ण विकास नहीं हो पाता व्यक्ति का। और व्यक्ति का संपूर्ण विकास नहीं होगा तो श्रम उत्पादकता सदैव निम्न बनी ही रहेगी, ठीक है।
अब आता है अगला उपाय या सुझाव क्या है। तो उपाय सुझाव में पहला आता है रोजगार सृजन को बढ़ावा देना। इसमें क्या कर सकते हैं, बेरोजगारी बीमा, गैर कृषि क्षेत्र निर्माण और विनिर्माण में क्या करना है, वृद्धि करना है। तो रोजगार सृजन को बढ़ावा दीजिए पहला, नए नए रोजगार सृजित कीजिए, नए नए क्षेत्रों में सृजित कीजिए। अगर नहीं कर पा रहे हैं तो कुछ समय के लिए आप बेरोजगारी भत्ता, बेरोजगारी बीमा प्रोवाइड कर दीजिए। और जो आपका रोजगार सृजन है ये क्या है, कृषि और गैर कृषि क्षेत्रों में क्या कर दीजिए, उसको बढ़ावा दीजिए। ठीक है, इसके अलावा जनसंख्या नियंत्रण कीजिए। हमने बात की जनसंख्या विस्फोट हो रखा है तो संसाधन तो कम पड़ते ही रहेंगे, तो आप जनसंख्या नियंत्रित करिए। कैसे करेंगे, परिवार नियोजन जो कार्यक्रम चलता है उसको लागू कीजिए प्रभावी तरीके से। ठीक है, लोगों के मध्य क्या लाइए, जागरूकता लाइए। इसके अलावा कृषि में सुधार कीजिए, क्योंकि कृषि में क्या है, आपकी लगभग आधी पॉपुलेशन, कार्यशील जनसंख्या का लगभग आधी जनसंख्या कृषि क्षेत्र में निर्भर है अपने अपने जीविकोपार्जन को लेकर के। तो आप कृषि में सुधार कीजिए, उसकी विकास दर बढ़ाइए, एमएसपी बढ़ाने, उसको क्रियान्वयन आदि की बात कीजिए। ठीक है, और संरचनात्मक विकास कीजिए। इसके बाद आता है आपका अवसंरचना विकास पे ध्यान देना। इसमें क्या कर सकते हैं आप, जीडीपी का जो टोटल खर्चा है, जीडीपी का जो अमाउंट आप आज की तारीख में खर्च कर रहे हैं अवसंरचना विकास में, उसमें वृद्धि कीजिए। तो जो ढाई तीन परसेंट खर्च करते हैं उसको बढ़ा के छः परसेंट कीजिए और पीपीपी आदि को क्या करिए, महत्व दीजिए। इसके अलावा क्या है आपका वित्तीय समावेशन को वृद्धि कीजिए। वित्तीय समावेशन जब आप कर देंगे तो सभी लोग क्या हो जाएंगे, सभी के बैंक खाते हो जाएंगे, सभी लोग क्या करने लगे, बचत करने लगेंगे। जब बचत करेंगे तो पूंजी निर्माण होगा, पूंजी निर्माण होगा तो निवेश होगा, निवेश होगा तो क्या हो जाएगा, अल्टीमेटली लोगों को रोजगार प्राप्त हो जाएगा। इसके अलावा क्या है, स्वरोजगार में वृद्धि करना। वो कैसे करेंगे आप, तो कौशल विकास, ऋण उपलब्धता, एमएसएमई को बढ़ावा दे करके, इन सभी चीज़ों को बढ़ावा देकर क्या कर सकते हैं आप, स्वरोजगार में वृद्धि कर सकते हैं कि लोग स्वयं को कुछ करना चालू कर दें, क्योंकि सरकार सबको रोजगार प्रोवाइड नहीं कर सकती है, क्योंकि सरकार के पास संसाधनों का क्या है, कमी है। ठीक है, इसके अलावा गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम जो है, बेरोजगारी उन्मूलन कार्यक्रम जो है, उनका अच्छे से क्रियान्वयन कीजिए, मुद्रास्फीति का नियंत्रण कीजिए। तो ये क्या था पूरा आपका उसका बेरोजगारी नियंत्रण को लेकर के उपाय था, उसका सुझाव तक कैसे हम उसको कंट्रोल कर लें। अब आता है आपका अगला जो है वो है भारत में गरीबी या बेरोजगारी दूर करने को लेकर के, गरीबी दूर करने या बेरोजगारी कम करने को लेकर के कार्यक्रम क्या चलाए गए हैं। ठीक है, तो भारत में गरीबी बेरोजगारी दूर करने के लिए जो पहला कार्यक्रम चलाया गया वो क्या था, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोज रोजगार योजना।
ये उन्नीस सौ निन्यानवे में चलाया गया अटल जी की सरकार के टाइम में। उसका उद्देश्य सिंपल से इतना था, ग्रामीण क्षेत्रों में एमएसएमई के माध्यम से क्या कर देना, रोजगार सृजित कर देना। तीन वर्षों की अवधि में परिवारों को गरीबी रेखा से बाहर निकालने का लक्ष्य रखा गया था। इसके अलावा जवाहर ग्राम समृद्धि योजना उन्नीस सौ निन्यानवे की हो गई, उसमें भी ऐसे ही उद्देश्य रखा गया, ठीक है, ऐसे ही काम करना था। इसके अलावा संपूर्ण ग्रामीण रोजगार कार्यक्रम हो गया, उसके तहत भी आपको ऐसे ही काम करना था, जिसमें क्या करना था, स्थानीय सामुदायिक परिसंपत्तियों के निर्माण से रोजगार सृजन करना, गरीबी उन्मूलन करना, एस सी एस टी महिला इन सबको क्या करना, फोकस्ड रखना इस काम में। इसके अलावा स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार, जैसे ग्रामीण रोजगार था वैसे ही शहरी रोजगार को प्रोत्साहित करना। इसके अलावा अंत्योदय अन्न योजना थी, जो लोग क्या है बेरोजगारी के उसमें जी रहे हैं, गरीब हैं, उनको क्या कर दो, अन्न प्रदान कर दो, ताकि वो क्या है उनकी खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित हो सके। तो ये सभी क्या है कार्यक्रम चलाए गए। बाकी आज की तारीख में जो कार्यक्रम चलते रहते हैं सरकारों के, वो सब आप यहाँ पे कोट कर सकते हैं, जिसको आगे आने वाली क्लासेस में हम देखेंगे अलग अलग उसमें, ठीक है। इसके अलावा एक बहुत बड़ा कार्यक्रम चला गया गरीबी बेरोजगारी को लेकर के, वो क्या था आपका मनरेगा कार्यक्रम। तो मनरेगा कार्यक्रम को हम अगली क्लास में देखेंगे, आज की क्लास में बस यहीं तक रहेगा आपका, ठीक है। तो अब इस लेक्चर को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।